आजकल सभी लोग अपने चेहरे को हमेशा ज़्यादा खूबसूरत बनाने के ऊपर ध्यान देते हैं। चेहरे को खूबसूरत दिखाने के चक्कर में हम अपने हाथों पैरों की केयर करना ही भूल जाते हैं, जिससे हमारे हाथों पैरों का रंग हमारे चेहरे से बिल्कुल अलग दिखने लगता है। हाथों पैरों पर पिगमेंटेशन और सन टैन हो जाता है। उसकी केयर ना करने से हमारी बॉडी डार्क दिखने लगती है। तो दोस्तों, आप लोगों को अपने बॉडी के पिगमेंटेशन और सन टैन से इतना ज़्यादा परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको इसका एक आसान सा तरीका बताऊंगी, जिसको करने के बाद आपकी बॉडी का रंग आपके फेस की तरह बेहद खूबसूरत, लाइट एंड ब्राइट दिखने लगेगा। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहले हमें अपने हाथों को क्लीन करना होगा। इसके लिए एक छोटा बाथ टब या किसी बड़े बाउल में हल्का गर्म पानी लेकर इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा, एक चम्मच कोई भी शैम्पू डाल देंगे और इसके बाद इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। इस पानी में अपने हाथों को 5 से 7 मिनट तक डिप करके रखेंगे। ये सारे स्टेप आप अपने फेस को छोड़कर अपनी बॉडी पर किसी भी पार्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 5 से 7 मिनट बाद एक लूफा लेकर अपने हाथों पर इससे 2 से 3 मिनट रब करें। उसके बाद नॉर्मल पानी से अपने हाथों को वॉश कर दें। अब हम सेकंड स्टेप करेंगे। इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर लेंगे, फिर इसमें एक चम्मच शुगर ऐड करेंगे। इसके बाद हाफ लेमन का टुकड़ा लेकर इस बाउल में डिप करके अपने हाथों पर इस तरह से 8 से 10 मिनट तक रब करते रहेंगे। इस मिक्सचर में बीच-बीच में लेमन को डिप करते रहेंगे और फिर मसाज करते रहेंगे।
इस स्टेप को करने से आपके हाथों में जमी हुई मैल बाहर निकल जाती है, क्योंकि लेमन स्किन पर ब्लीच की तरह काम करता है और कॉफ़ी इंस्टेंट हमारी स्किन को लाइट ब्राइट बनाने का काम करता है। दोस्तों, बिलीव नहीं होता तो करके इसे ज़रूर देखिए। इसको करने के बाद आपको अपने हाथों, पैरों और बॉडी पर एक अलग ही निखार देखने को पाएंगे। 8 से 10 मिनट मसाज करने के बाद अपने हाथों को नॉर्मल पानी से वॉश कर दीजिए। वॉश करने के बाद आप मेरे हाथों को देख सकते हैं कितने सॉफ्ट और सुंदर दिख रहे हैं। अब हम एक हैंड whitening pack बनाएंगे। इस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में 1 चम्मच चावल का आटा लेंगे, फिर इसमें 1 चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें 1 चुटकी हल्दी, 1 चम्मच कॉफ़ी पाउडर और 1 टमाटर का जूस ऐड करेंगे और लास्ट में हाफ लेमन का जूस डालकर इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये तैयार है हमारे हाथों को और भी ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए। तो इस पैक को अपने फिंगर टिप्स पर लेकर अपने हाथों पर अच्छे से अप्लाई करेंगे। इस पैक को आप अपने हैंड पर, अपने पैरों पर और अपने फुल बॉडी पर लगाकर 10 से 20 मिनट के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दें। इस हैंड और body whitening pack को जो भी अपने हैंड या बॉडी पर ओनली 21 डेज यूज़ करेगा, उसकी स्किन का रंग 2 से 3 सेट लाइट एंड ब्राइट हो जाएगी। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें और अपने रिजल्ट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। 20 मिनट बाद जब ये ड्राई हो जाए तो जिस नींबू का रस हमने इसमें डाला था उसी नींबू के छिलके से आप इसको रब करेंगे, धीरे धीरे इसकी मसाज करेंगे और उसके बाद नॉर्मल पानी से अपने हाथों को वॉश कर देंगे। अब हमारे हैंड तो लाइट एंड ब्राइट हो गए, बट हमें इसको सॉफ्ट और मॉइस्चराइज भी रखना होगा। तो लास्ट में हम तैयार करेंगे एक मॉइस्चराइज़र। इसके लिए हमें एक बोल में या इस तरह एक ग्लास कंटेनर में 1 चम्मच एलोवेरा जेल लेना है।
फिर इसमें 1 चम्मच ग्लिसरीन डालेंगे और 1 चुटकी कस्तूरी हल्दी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसे अपने हाथों पर, अपनी बॉडी पर अच्छे से मसाज करेंगे। दोस्तों, ये आपको अभी येलो कलर का दिख रहा होगा, तो आप इस मॉइस्चराइज़र को अपने स्किन पर 2 से 3 मिनट तक मसाज करिए। उसके बाद आप अपनी स्किन को देखिएगा कितनी ज़्यादा soft, light, bright and beautiful दिखती है। आप भी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करिए। सो फ्रेंड्स, I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।